आपको तो पता होगा 25 दिसंबर को क्रिश्चियन मानते हैं कि ईसा अलैहिस्सलाम का जन्म हुआ, इसीलिए वह उसी दिन क्रिसमस मनाते हैं। लेकिन क्या यह सच है? आइए जानते हैं, तब तक इस वीडियो को शेयर कर दीजिए। एक्चुअली ईसा अलैहिस्सलाम की बर्थ डेट कहीं पे भी ढूंढ ले आपको नहीं मिलेगा। अगर आप कुरान और बाइबल की वर्सेस पर गौर करें तो आपको आइडिया होगा ईसा अलैहिस्सलाम की पैदाइश समर के टाइम पर होने का इशारा करता है। तो ये पच्चीस दिसंबर कहाँ से आया? एक्चुअली ईसा अलैहिस्सलाम से भी तीन हजार साल पहले पेगन्स नाम के लोग रहते थे और वह जहाँ रहते थे उधर महीनों तक सूरज नहीं निकलता था और महीनों बाद जब निकलता तो वह यूल नाम की एक फेस्टिवल मनाते थे। फिर उसके ऑलमोस्ट 2000 साल बाद रोमन्स ने उसी पेगन्स के फेस्टिवल को कॉपी कर लिया और वो अपने खुदा मित्रा के जन्मदिन मानकर मनाते थे और उस फेस्टिवल का नाम दिया सैटरनेलिया। और फिर जाके ईसा अलैहिस्सलाम के 300 साल बाद रोमन बादशाह कॉन्स्टेंटाइन ने क्रिश्चियनिटी फैलाने के लिए मित्रा के जगह ईसा अलैहिस्सलाम के जन्मदिन मनाने का हुक्म दिया और यहाँ से क्रिसमस मनाने की शुरुआत हुई। क्रिसमस में दो चीज जो बहुत फेमस है वो है सांता क्लॉज और यह क्रिसमस ट्री, जो एक्चुअली फर ट्री है और यह ट्री पीगन्स लोग अपने फेस्टिवल यूल में यूज करते थे। तो सोचो, ईसा अलैहिस्सलाम जन्मे थे जेरूसलम में जिधर खजूरों के पेड़ होते थे, तो यह फर ट्री कहाँ से आ गया? इसलिए क्रिसमस का ईसा अलैहिस्सलाम से कोई लिंक नहीं है। आपकी ओपिनियन क्या है क्रिसमस को लेके कमेंट में जरूर शेयर करें।